नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. कई बार आपने देखा होगा बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बहुत पूजा पाठ करते हैं लेकिन फिर भी वो तरक्की नहीं कर पाते हैं, जहाँ के हैं वहीं रह जाते हैं और आगे नहीं बढ़ना, बरकत नहीं होना। एक बार आपको अपनी कुंडली ज़रूर देखना चाहिए, क्योंकि हमारे ज्योतिष में बहुत सारे नियम भी हैं, बहुत सारे उपाय भी हैं। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो पूजा पाठ नहीं करते, लेट तक सोए रहते हैं, लेट से स्नान करते हैं, लेकिन फिर भी देखिएगा कि बरकत बहुत है। जिनके घर में घर में मंदिर तक नहीं है, ऐसे लोग भी खूब पैसा कमाते हैं। आखिर ऐसा क्यों? आखिर ग्रहों की स्थिति क्या है और कैसे राहु को व्यक्ति को धरातल पर भी ले आता है और कई बार ऊंचाइयों पर भी पहुंचा देता है। तो आपकी अगर कुंडली में राहु की पोजीशन दो ऐसे भाव हैं जहाँ पे रहें तो आपको लंगर में भोजन नहीं करना चाहिए, ज़्यादा पूजा पाठ नहीं करना चाहिए, तब आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहता है। तो आखिर वो स्थिति क्या है, पहले ये समझ लेते हैं। देखिए, सबसे पहली बात, अगर आपके लग्न में राहु है पहला भाव में, तो आपका साहस, आपका कॉन्फिडेंस बहुत बढ़ा हुआ रहता है, लेकिन थोड़ा भ्रमित भी होते हैं। अगर द्वितीय भाव में राहु है तो अचानक से धन देगा, पारिवारिक विवाद लेकिन करवाएगा। अगर तृतीय भाव में राहु है तब साहस बढ़ेगा, भाई बहन का सपोर्ट मिलेगा, लेकिन थोड़ी बहुत चुनौतियां रहती है। चतुर्थ अगर भाव में राहु हो तो पारिवारिक जीवन में थोड़ा समस्या लाता है, माँ को कष्ट देता है। पंचम भाव में राहु के रहने से शिक्षा, संतान संबंधी मामलों में थोड़ा सा तनाव देता है, या फिर राहु स्त्रियों में गर्भपात की समस्या भी देता है। छठे घर का राहु शत्रुओं का नाश करने वाला होता है, शत्रुओं पर विजय दिलवाने वाला होता है, बड़े-बड़े कार्य करवाता है। वहीं अगर आपके विवाह स्थान में राहु बैठ जाए तब विवाह और पार्टनरशिप के भाव में राहु के बैठने से वैवाहिक जीवन में थोड़ा तनाव रहता है, या फिर जीवन साथी आपके जहां आप रहते हैं, जहां आपका जन्म वहां से बहुत दूर से, यानी कि आपको यहाँ तक कि विदेश में भी विवाह करवाता है। लेकिन अगर आपके अष्टम भाव में राहु हो तब रहस्यमयी चीज़ों की तरफ आकर्षित होता है ऐसा लोग। और जब नवम भाव में राहु होता है तो व्यक्ति धर्म से दूर हो जाता है, या फिर घर से दूर जाने के बाद उसका भाग्योदय होता है। अब राहु अगर दसम भाव में हो तो करियर का भाव है, ऐसे में media, film media, glamour media की तरफ, संचार की तरफ आपको ज़्यादा सफलता देता है। और अगर आपका एकादश भाव में राहु हो तो अचानक से लाभ दिलवाता है, कार्यों में सफलता देता है, परिश्रमी बनाता है, सामाजिक संबंधों में थोड़ा बदलाव लाता है। पर विदेश भाव बारहवें भाव में राहु के रहने से आपको विदेश यात्राएं खूब कर पाएगा, थोड़ा खर्चा भी करवाएगा। तो आज हम बात कर रहे हैं कि किन लोगों को लंगर में भोजन नहीं करना चाहिए, ज़्यादा पूजा पाठ नहीं करना चाहिए। देखिए, सबसे पहली बात, तो पूजा पाठ का जो ग्रह है वो है गुरु, देवगुरु बृहस्पति। तो गुरु जो होते हैं, गुरु व्यक्ति को धर्म की तरफ जोड़ते हैं। जितना उनको आप पावर देंगे, पूजा पाठ करेंगे, जितना वो स्ट्रांग होंगे, वो उतना आपको धर्म से ही जोड़े रखेंगे, बाकी कुछ नहीं करेंगे। क्योंकि बृहस्पति सिर्फ धर्म से जोड़ सकता है, लेकिन अगर आपको धन चाहिए तब शुक्र को बेहतर करना होता है। अब ऐसा नहीं कि पूजा पाठ एकदम नहीं करना चाहिए, आप मंत्र पढ़िए, पर एक एक दो दो घंटा बैठे हुए हैं भगवान के सामने कर रहे हैं, वो नहीं करके सिंपल तरीके से कीजिए। अगर आप शुक्र को बेहतर करेंगे, ओम सुम शुक्राय नमः का जप करेंगे, तो आप धनवान या फिर धन की देवता को मना लेंगे और धन आएगा, सुख ठाट बाट जिसको कहते हैं वो भी आपका बढ़ता जाएगा। तो पूजा पाठ ज़्यादा किन को नहीं करना चाहिए, अब ये भी सवाल है। ऐसा नहीं कि सारे लोग पूजा पाठ करना छोड़ दे तब तो गड़बड़ हो जाएगी। देखिए, जैसे आपकी कुंडली में अगर बृहस्पति आपके चौथे घर में बैठे हैं, सातवें घर में बैठे हैं, दसवें घर में बैठे हैं, तो ऐसे लोगों को पूजा पाठ थोड़ा कम करना चाहिए और घर में मूर्ति नहीं रखना चाहिए, तस्वीर की पूजा कीजिए, नहीं तो फिर दिक्कतें होंगी। और दूसरा देखिए, अगर घर में आप वैसे मंदिर जरूर होना चाहिए, पूजा पाठ भी करना चाहिए, लेकिन बहुत ज़्यादा करना करके सिंपल तरीके से पूजा करें। और देखिए, भगवान की कृपा तो बरसेगी, लेकिन हम चूँकि राहु की बात कर रहे हैं, राहु अगर आपके घर की, आपके कुंडली में दूसरे घर में बैठा रहेगा, तब ऐसे लोगों को लंगर में भोजन नहीं करना चाहिए, नहीं तो यहाँ पर राहु ऐसे लोगों को बर्बाद कर देता है। अगर आपकी कुंडली में बृहस्पति पंचम भाव में बैठा है, राहु दूसरे घर में बैठा है, तो लंगर में भोजन मत खाइएगा, मुश्किल में पड़ जाइएगा। इस बात को ध्यान रखें। इसका मतलब ये हुआ कि आपको राहु अगर आपके कुंडली में दूसरे घर में हो तो रात में मंदिर में ना ठहरें, नहीं तो यहाँ से बर्बादी स्टार्ट होगी। और बृहस्पति पांचवें घर में, राहु द्वितीय घर में कुंडली में हो, तब लंगर में भोजन ना करें। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।